साथियों, हम रोड पे खड़े हैं, जैसा कि हमारे सामने आप देख सकते हैं ये पूरा मंदिर है और ये मंदिर पूरा एकदम जर्जर हो गया है। मैंने अभी जाके अंदर में भी देखा, अभी आपको हम अंदर में दिखा रहे हैं कि इसमें जो है पानी चूता है। अगर रात में बाबा जी रहते हैं तो उनको समस्याएं होती। अभी तक यहाँ पे कुछ बना नहीं है। यहाँ आप साइड में देख सकते हैं और हम अपने कैमरामैन से रिक्वेस्ट करेंगे साथ में आएंगे और हम आपको अभी यहाँ जो तालाब बना हुआ है वो भी दिखाते हैं। उस तरह का यहाँ कोई सागर टाइप का नहीं बनवाया गया है कि लोग आएँ और उसके बाद स्नान करें और ताकि उनको कोई समस्याएँ ना हो, उसके लिए हम आपको दिखाते हैं। साइड में ये मंदिर की ज़मीन है, इसको जो है बाबा जी जैसे बता रहे थे कि कब्जा कर लिया गया है ज़बरदस्ती। इसको हम कहना चाहते हैं जो सरकार है हमारी इस टाइम बीजेपी की सरकार है, उसको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए और वो ध्यान दें कि इस मंदिर पे थोड़ा सा ध्यान दें। एक शौचालय यहाँ हो जाना चाहिए, जैसे कि इन्होंने यहाँ पे एक नलका बनवाया, केवल एक नल है। अगर यहाँ भीड़ हो जाती है ज़्यादा तब लोगों को समस्या होती है, जैसे बाबा जी का कहना है। और हम अभी आपको पीछे लेके आ रहे हैं, पीछे लेके चलते हैं और वहाँ पे दिखाते हैं कि सागर जो है उसको प्रॉपर तरीके से बनाया गया नहीं गया है। आइए बाबा जी से बातें करते हुए चलते हैं। चलिए बाबा जी थोड़ा सा दिखाइएगा, ये ज़मीन कहाँ तक है इसको बताइए थोड़ा सा।
जो वहाँ से पीछे से है, वहाँ जहाँ पेड़ दिख रहा हरा हरा आपकी आँख में आ रहा है।
जी इधर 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 फेस करके, इधर फेस करके साइड में।
जी, वहाँ से पीछे से है ये ज़मीन और आगे वहाँ जहाँ मोटा पेड़ दिखाई दे रहा है उसके आगे तक है।
जी जी कितने बीघे ज़मीन है ये लगभग?
ये जो बैनामा हुई है एक सौ छियानवे यार मतलब लगभग दो बीघा ज़मीन है।
दो बीघे ज़मीन जब बैनामा हो गई है तो आपने पुलिस वगैरह का सहारा नहीं लिया क्या?
सब कुछ किया गया है, मतलब यहाँ भी एसडीएम के यहाँ भी मुकदमा किया गया और दीवानी में भी किया गया है, लेकिन कोई भी करके विशेष करके सुनवाई नहीं है।
जी जी इस चैनल के माध्यम से आप योगी जी तक क्या बात पहुंचाना थे, क्योंकि योगी जी जो हैं हिंदू भक्त हैं, हिंदू भक्त क्या सारी चीज़ों के हैं और मंदिरों की स्थापना कर रहे हैं, जैसे ram mandir भी बन रहा है, ये भी उसी के अंश हैं, तो इसके बारे में वो क्या करें बताइए थोड़ा सा।
अब वर्तमान में देखिए योगी जी को भी लेटर हमारे आश्रम से दिया गया है और वर्तमान समय में जो जिलाधिकारी महोदय उनको दिया गया है, उनके द्वारा एसडीएम को जांच मिली है, लेकिन अभी तक कोई अधिकारी कर्मचारी यहाँ जांच के लिए नहीं आया।
जी। जी
क्या समस्या है क्या नहीं,
अभी तक मित्रों आप देख रहे हैं ऐसी चीज़ों को आ, सजो के रखना चाहिए। यह भारत की धरोहर है, थोड़ा सा आ, इसको मान्यताएं हैं कि इसको मानना चाहिए लोगों को। यहाँ पे प्रधान हैं या जो भी हैं अधिकारी, यहाँ पे वर्क करना चाहिए। वॉशरूम का देख रहे हैं बनवाया गया, उसकी भी कोई व्यवस्था नहीं दिया है उन्होंने। यहाँ पे कोई सुई सीट वगैरह नहीं बैठाएगी, अभी हम उस पर भी दिखा देते हैं।
उसमें कोई नई सीट उट नहीं है, कुछ नहीं।
यहाँ पे पूरी ये प्रॉपर तरीके से बाउंड्री होनी चाहिए, कोई वो नहीं है कि रात में कौन से जानवर आ रहे हैं कौन से नहीं आ रहे हैं। सीट बनवा दी है, जंगल में है, वहाँ पूरा कोई सफाई कर्मचारी नहीं आता होगा हमें लगता है। यहाँ पे कोई सफाई कर्मचारी भी नियुक्त होगा। आप भाइयों देख रहे हैं जैसे हमारा ये स्थान है, इसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
स्थान ऐसे भारतीय धर्म परंपरा में ब्रह्मदेव का स्थान मानते हैं। एक पुराना पहले वृक्ष था वो गिर गया तो ये नया वृक्ष लगा दिया गया है, जो हिंदू परंपरा में ब्रह्म का स्थान मानते हैं वही है।
जी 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 वीडियो में आप बने रहिए साथियों। अभी हम यहाँ का पूरा आ, पानी का दिखाते हैं, यहाँ का पानी की क्या दशा है। अगर यहाँ एक तरीके से सागर टाइप का बनवा दिया जाता तो समस्याएं जो हैं वो ख़त्म हो जाती है। अगर यहाँ लोग स्नान करने के लिए आएंगे तो आप देखते हैं इस पानी में हमें तो लगता है कि छाले पड़ जाएंगे, जिस तरीके के पानी है यहाँ पे। ये आप देख सकते हैं, इस पानी को आप देखेंगे कितना मटमैला पानी हो गया। अगर यहाँ पे एक तरीके से घाट बनवा देते तो ये कितना अच्छा हो जाता। यहाँ के जो ग्राम प्रधान है उनको देखना चाहिए कि ये कार्य इसको करें। अभी हम आपको यहाँ का बाथरूम भी दिखा देते हैं, जैसे कि बाबा जी कह रहे थे यहाँ का बाथरूम भी हम आपको दिखाते हैं, सीट नहीं बैठी है वो भी हम दिखा दे रहे हैं आपको। वीडियो में बने रहिए। हमें लगता है कचरे की गाड़ी, कचरे कचरे निकालने के लिए यहाँ से हटाने के लिए आता है कोई सफाई कर्मचारी नहीं आता है।
कोई नहीं, कोई कभी नहीं, कभी नहीं आता, कोई नहीं आता है।
आप देख रहे हैं मित्रों, कोई नहीं आता। अगर हमारी बात योगी जी तक पहुंच रही है तो इसको जल्द से जल्द ठीक करवाया जाए, ताकि ये एक परंपरागत स्थान है, यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत होती है। हम थोड़ा सा रिक्वेस्ट करेंगे जल्दी आने की कोशिश करें। यहाँ पे देख सकते हैं आप, वॉशरूम बनवा दिया गया। अगर कोई दर्शक यहाँ पे आते हैं, कोई श्रद्धालु आते हैं तो कोई व्यवस्था नहीं है यहाँ पे। आप देख सकते हैं सिर्फ यहाँ वस्त्र चेंज कर सकते हैं। बताइए ये कोई तरीका है? यहाँ पे कुछ नहीं लगवाए, सिर्फ इन्होंने बनवा दिया। यहाँ से थोड़ा दिखाइएगा इसको पास में आके। भैया क्या होगा, सरकार क्यों नहीं कर रही है ये सब? ऐसे प्रधान क्यों आते हैं? क्या इनका है भैया, क्या करेंगे ये प्रधान? पैसा खाएंगे क्या बैठ के? देख रहे हैं आप, कोई कार्य नहीं हुआ यहाँ पे, मतलब बना दिया गया है, सीट नहीं बैठी। भैया इसमें क्या करेंगे, ऐसे बैठ जाएंगे क्या इसमें? आप लोग देखिए ध्यान से, और आप लोग ही इसको सही करवा सकते हैं। आप यहाँ पे अगर सफाई कर्मचारी होते, प्रधान जी को चाहिए कि ये पूरा एरिया साफ करवा देना चाहिए। बाबा जी इसको कब तक साफ करेंगे अकेले? आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती है क्या? क्या आप नहीं चाहते हैं किसी स्थान को बढ़ावा दिया जाए क्या? भैया देख रहे हैं इस पर काई लगी हुई है, दिखाइएगा थोड़ा सा। देख रहे हैं एकदम काई लगी हुई है, कोई सफाई नहीं है। देखिए पूरा एकदम गंदगी है। क्या भैया प्रधान जी, हम आपको अगर हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो आप जगिए, सो रहे हैं क्या, कहाँ बैठे हैं? इसको आके देखिए, जो भी यहाँ के नेता हैं, मंत्री हैं, वो भी आके देखें कि इसको यहाँ पे थोड़ा सुसज्जित करवाएं, ताकि हमारे लोग आएँ और इसको देखें यहाँ पे और नाम हो हमारे क्षेत्र का। बताइए भैया, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में, स्थान के बारे में?
भैया बहुत पिछड़ा है ये, बहुत पिछड़ा है, यहाँ कोई काम नहीं हो रहा है।
क्या चाहते हैं आप इस स्थान के बारे में?
बहुत प्रसिद्ध स्थान है, इसका चाहते हैं अच्छा से तरीके से इसका जो है साफ़ सफाई जो है व्यवस्था की जाए, जो उठने बैठने की जो है, जो दर्शक आते हैं यहाँ जो है उनको उठने बैठने की व्यवस्था जो है।
जी जी, एक भी व्यवस्था नहीं दी गई। यहाँ से सांड घुस जाएगा, यहाँ पे है अकेले बाबा जी लेटे, उनको मार दिया, कोई भरोसा नहीं है।
जी जी। जी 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 कोई कोई व्यवस्था नहीं है।
हाँ बाबा जैसे कहना है सामने की जमीन जो है बैनामा करवा ली गई है। बताइए मंदिर का धर्मस्थल की जमीन है, वो बैनामा हो जाए, ये कोई तरीका है?
जी जी। जी जी। कोई तरीका नहीं है, कोई तरीका नहीं है। सब लोग जो है इसमें जो है मिले जुले हैं, प्रधान वगैरह सब मिले जुले हैं सब।
भैया हमारे चैनल के माध्यम से जो भी देख रहे हैं इसको बहुत ध्यान से देखें। ग्रामीण भी यहाँ के दुखी हैं और यहाँ पे इस तरीके से कार्य नहीं हुआ, ये पूरा बाउंड्री हो जाना चाहिए। मैं योगी जी से निवेदन करता हूँ, हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ, यहाँ के कार्य पूर्ण हो जाना चाहिए। यहाँ पे आपकी सरकार में रह के अगर काम नहीं हुआ तो कभी काम नहीं होगा। ये आप ध्यान से देख सकते हैं और आप देख सकते हैं कितनी घास वगैरह है, इसकी कटिंग तो कम से कम प्रधान के द्वारा करवाई ही जा सकती है। यहाँ पे सफाई कर्मचारी तक नहीं भेज रहे हैं, कहाँ सो रहे हैं प्रधान जी? प्रधान जी आप आइए और वीडियो देखिए हमारा, पहले वीडियो देखिए, वीडियो में देखिए और आपके पास काफ़ी लोग पहुँचेंगे। अब आप इसको देखिए और इसको सफाई कर्मचारी सफाई करवाइए, काफ़ी पिछड़ा क्षेत्र है।
अब हम क्या कहें, हम खुद दुखी हैं इन चीज़ों से। और भी पीछे थोड़ा सा दिखाएंगे, अभी मंदिर पे चलते हैं, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी साथियों, हम दो पार्ट में इसको रिलीज करेंगे, आप वीडियो में बने रहिएगा थोड़ा सा। बाबा जी थोड़ा सा ये बताइएगा, जो समरसेबल हुआ है इसको किसने करवाया है?
जी, इसको हमने खुद करवाया है।
अपने खर्चे से आपने समरसेबल करवाया है?
जी।
कितना खर्चा आया होगा इसमें?
इसमें पच्चीस तीस हज़ार रुपये आया है, तीस है।
पच्चीस। इसमें प्रधान जी से आपने सहयोग राशि नहीं ली?
नहीं, प्रधान जी से कोई एक यहाँ मंदिर का एक पेड़ था उसको बेचा गया था, बाकी पैसा कुछ अपने पास से लगवाया था।
जी।
समरसेबल एक लोगों ने दान में दिया था।
समरसेबल एक लोगों ने जो है दान में दिया था। बताइए चाचा, क्या चाहते हैं आप इस स्थल के बारे में?
ये स्थल बहुत ही पुराना बहुत ही पुराना है।
जी।
इसका सौंदर्यीकरण कुछ पहले हुआ था लेकिन बहुत दिनों से इसकी पाँच साल से तो बिल्कुल लापरवाही हो गई सर।
जी। जी।
इसके बारे में तो विश्व विख्यात है।
जी।
इसके बारे में जितना ज़्यादा इसका विकास हो सके कराना चाहिए सर।
जी। पानी देख रहे हैं इसका?
पानी तो नहाने लायक नहीं है।
हमें तो लग रहा है हम स्नान करेंगे इसमें छाले पड़ जाएंगे हमको तो।
यस सर बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
हाँ, सफाई होनी चाहिए प्रधान के द्वारा कि नहीं होनी चाहिए?
ये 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 तो जब से ये आए महाराज जी तब से समरसेबल से हुआ नहीं तो वही चाहटा में लोग नहाते थे।
जी।
हाँ कीचड़ में नहाते हैं।
चाहटा में नहाते थे लोग, यहाँ कोई पेड़ गिर गया है, प्रधान जी को चाहिए इसको हटा देना चाहिए।
जी, हमने कुछ
इसका एक तरीके से सौंदर्य कोई मतलब नहीं है, उनको नींद में है, घोर निद्रा से जब जागेंगे तब सोचेंगे कि बनवाना है कि नहीं बनवाना है।
हमने आने के बाद आने के बाद कुछ समय तक हमने ट्यूबवेल से पानी भरवाया, फिर धीरे धीरे करके जो है मांग के उल्टा सीधा करके फिर समरसेबल लगवाया, व्यवस्था किया पानी की, थोड़ा लोगों को परेशानी होती थी।
जी, यहाँ पे जब श्रद्धालु लोग आते हैं कितनी भीड़ इकट्ठा हो जाती है जब यहाँ पे पर्व चलता है?
जबकि ये रविवार और मंगलवार को कम से कम दो सौ लोग, तीन सौ लोग।
200 से 300 लोग आते हैं, इतनी भीड़ होती है।
हाँ जी सुबह शाम।
जी बताइए क्या कहना चाहते हैं?
सुबह शाम दो सौ आदमी ढाई सौ आदमी सवा दो सौ डेढ़ सौ ऐसे आदमी आते हैं।
जी।
और लड़कियाँ आती हैं लड़के आते हैं।
जी।
यहाँ पे कपड़े बदलने का कोई जुगाड़ नहीं है कि जो औरतें
जबकि ये
जी, ताकि
नहाने के बाद में
रजिस्टर्ड स्थल में।
औरतें नहाएं तो वो एक सेपरेट वो हो कि वहाँ पे कपड़े बदल सकें, यहाँ पे ऐसे खुले में कपड़े बदलना चाहिए। जो नारा है इनका कि महिलाओं पे जब सबसे ज़्यादा ध्यान देना, कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पे।
बिल्कुल नहीं हो रहा सर बिल्कुल नहीं हो रहा।
जी, इसमें बताइए, अब आप लोग देख रहे हैं, जो लोग आप ही लोग सपोर्ट कर सकते हैं तभी ये बन सकता है, तभी यहाँ का कुछ उद्धार हो सकता है। साइड में आप देख सकते हैं पूरा एकदम जंगल पड़ा हुआ, अगर ये एक बार बाउंड्री होके अगर कार्य हो जाए तो कितना अच्छा हो जाएगा। बताइए भैया, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
हम ये कहना चाहते हैं कि जो पिछड़ा इलाका है हमारा जल्द से जल्द काम करने की कृपा करें प्रधान जी।
जी। जी।
अपने प्रधान से निवेदन करते हैं कि बहुत जल्द यहाँ की कार्रवाई करें और जो कुछ बिगड़ा है उसको साफ़ सुथरा करें।
जी। जी। जी।